संभल में पुलिस ने ज्वलरी शॉप से लाखो रूपे कीमत की आभूशलों की चोरी के मामले में चौकाने वाला खुला सकिया है पुलिस ने चोरी में शामिल एक महिला को गिरफ़तार कर उसकी निशान देही से आठ लाख रूपे कीमत के आभूशल बरामत किये पुलिस के अनुसार 250 CCTV कैमरों की मदद से शातिर महिला चोर को गिरफ़तार किया किया नौड़ा के थाना एक्सप्रेस वे स्थित मंगलोरी गाओं में घरों में काम करने वाले और अन्य जगाओं पर पुलिस वरिफिकेशन की अनिवारिता का इस्तमाल के लिए लोगों से ठगी करने वाले तीन सदस्यों को पुलिस ने गरफ़तार किया है अब युक्तों के पास थी दो लैप छे वेरिफिकेशन के फार्म, दो भरे हुए फार्म, एक रबड की महौर सहित अन्य 32 खाली फार्म, पेपर, 130 फर्जी पुलिस वरिफिकेशन जो सत्यापन दर्शाय गए हैं पुलिस ने बरामत किये रेसलर विनेश वोगाट के उलमपिक खेलों में आयोगी घोशित किये जाने के बाद से देश भर में इसे लेकर राजनिती शुरू हो गई है वहीं अब 2004 के उलमपियन और अरजुन अवार्ब विजेता ने 100 ग्राम बड़े बज़न के लिए विनेश वोगाट को जिम्मदार ठेराया उन्होंने कहा कि वो खुद 50 बार इंटरनेशन मैच खेल चुकी है बस इनको नियें तरेट में रखना खिलारी की खुद की जिम्मदारी होती है वहीं उन्होंने कोच की भूमिका को लेकर वे सवाल खड़े कर दिये रूदु प्रियाग में टेंपू ट्रेवल हाथसे में चार करमचारियों पर हुई कारिवाय का विरोध शुरू हो गया है संभागे परिवाहन विभाग के करमचारियों ने कारे वहिशकार कर दिया उत्राखन परिवाहन मिनिस्ट्रियल करमचारी संगठन के बैनर तरे करमचारी एर्ट्यों कारेले में धर्ना प्रदर्शन कर रहे करमचारी उने लंबित करमचारी को बहाल करने के मांग सरकार्जी की है मांग पूरी नहीं होने तक धरना प्रदर्शन और कारे वहिशकार जरे रखने का अलान किया रिशिकेश में राष्टिय दलित जागरन मंच से राष्टपती को ग्यापन भेज़ गया अपनी कई मांगों का उलेक्य मांगों को जल्द से जल्द पूरा करने की अपीड करी धिनेशपूर में छेत्र के सैक्रों लोगों ने बांगलादेश में हो रहे हिंसा के मामले में शांती पूर्ण तरीके से जुलूस निकाल कर राश्टपती के नाम ग्यापन भीज़ जिसमें उन्होंने बांगलादेश में रह रहे हिंदू बंगाली लोगों की सुरक्षा की मांग की धराली विलहन सबा के अंतरगा सिंचाई खंड धराली में एक और राचकेठी के दारों का एक गुट सुचाई बिभाग धराली के द्वारा किये गए करोडों रुपे के अनिमित्ताओं की साइटी जांच की मांग सहित दो सूत्रे मांगों को ले कर तीसरे दिन भी सुचाई कर लिया है नबालिक भागाने के आरोप में पुलिस ने रवेंद्र मिश्रा को भी करफतार किया नबालिक ने पुलिस को बताया कि रवेंद्र मिश्रा उसका पीछा क्या करता था साथ अगस को रवेंद्र मिश्रा उसे बहला फुसला कर बाइक से एक होटल में ले गया जह रहीत कमरे में राखा लाखों का समान जुलकर राखों गया गनिमत रही कि आखी लपटे अस्पताल में नहीं फैली नहीं तो बड़ा हादसा हो सकता था काबिनेट मंत्री और जन्पत के प्रभारी मंत्री डाक्टर धन सिंग रावत किया ध्यक्षतावेक अलेक्टरिट सबगार में जिला योजना समीती की बैठा का आयोजन हुआ बैठक में समीती द्वारा जिला योजना साल दोजा चौपेस पचिस के लिए जन्पत के कुल पर द्वे निर्धारन और कारी योजना का नमोदन किया गया ध्यक्षत द्वारा रखे गया सुझाव पर भी परिचर चकी गई जिला पंचाय सदेस्यों की बार बार प्रभारी मंत्री से आगरे करने के बाद भी जब भाजपा जला द्यक्ष और भाजपा कारी करताओं को बाहर नहीं किया गया रोदर प्रियाग जले के खड़ पातिय के काड़ा गाउं में एक विक्ती पर भालों ने जान लेवा हमला कर दिया जिसमें विक्ती गंभीर रोप से घायल हो गया स्थानी लोगों ने उसे जिलास पताल पहुंच रहा है जहां प्रात्मे कुपचार के बाद उसे हायर सेंटर रैफर कर दिया गया साथी गंभीर घायल वेक्टी को उचित मुआबज़े देने की भी लोगों ने मांग की है हरिद्वार में बिजली के बढ़ते दामों को लेकर आम आदमी पाठी के कारे करताओं ने राज्जिस सरकार के खिलाफ पदर्शन किया और सिटी मजिस्टिट को ग्यापन सौपकर पंजाब दिली की तर्च पर नेशल को बिजली देने की बांग की है उत्रबरदेश के साज़ापूर में खाना खाने को लेकर विवाद के बाद एक महिला ने पती पर वार कर मौत की खाट उतार दिया इस घटना का एक विडियो भी सामने आया है जब पूलिस मौकी पर पहुंची तो पूलिस को आरोपी महिला पती के शव पर बैठी में रोरो कर पूलिस से भी महिला कुछ कहते हुए सुनाई दे रही है फिलहाल पूलिस ने आरोपी महिला के हिरासत में लेकर शव का पंचनामा भर कर पूलिस माटन के लिए भीज दिया है